नमस्कार दोस्तों, मैं हूं समर, आप देख रहे हैं Family Guru. Family Guru के दर्शकों को मेरा बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत आप खुश रहें, हेल्दी रहें, स्वस्थ रहें। तो चलिए आज का ये शो स्टार्ट करते हैं जो बहुत ही खास है। हम जानते हैं पानी हमारे शरीर के लिए कितना लाभदायक है और बिना पानी हम सरवाइव नहीं कर सकते। शास्त्र भी कहते हैं हमारे शरीर का निर्माण जिन पाचक तत्वों से मिलाकर बना है उनमें सबसे महत्वपूर्ण जल है। जल के एलिमेंट से माना गया है कि इसके अलावा ज्योतिष शास्त्र में ये भी बताया गया है पानी के इतने लाभ हैं, उपाय हैं और टोकटे भी बताए गए हैं शास्त्र में, जिन्हें करने के बाद हम अपना भाग्य चमका सकते हैं। शास्त्रों के अनुसार जिस घर में ईस्ट दिशा को हम अगर फॉलो करेंगे, यानी कि इस दिशा में बर्तन में गंगा जल या साफ पानी रखा जाता है, उस घर में कभी धन में कमी नहीं होती और घर में खुशहाली आती है। घर के मेन डोर यानी कि सामने के दरवाजे पर साफ पानी को बर्तन में रखने से किसी भी तरह की नेगेटिव एनर्जी यानी कि नकारात्मक ऊर्जा नहीं आ पाती है। ऐसा करने से घर में हमेशा पॉजिटिव एनवायरनमेंट बना रहता है और घर में सुख शांति रहती है और कलेश परिवार में नहीं होता है। अगर किसी के घर की समस्याएं खत्म होने का नाम नहीं ले रही तो एक गिलास में साफ पानी में गंगा जल या अन्य किसी तीर्थ का जल मिलाकर 24 बार गायत्री मंत्र बोलकर मंत्र द्वारा पूरे घर में छिड़कने से परिवार की सारी समस्याएं यानी कि प्रॉब्लम्स चुटकी में दूर हो जाती हैं। इस टोटके को लगातार 7 दिनों तक घर के मुखिया अगर करें तो सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। अब बात करते हैं चौथे उपाय की। घर में नियमित यानी कि डेली शुद्ध जल से शिव जी का अभिषेक करने पर वास्तविक और काल्पनिक दोनों समस्याएं दूर हो जाती हैं और भगवान शिव की कृपा बनी रहती है। और ज्योतिष शास्त्र में पानी की बर्बादी घर में होने से बहुत सारी समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं। अगर घर में पानी टपकता है, इससे फाइनेंशियल कंडीशन में बहुत ज़्यादा परेशानी आती है, यानी कि मानसिक तनाव जैसी परेशानी आने लगती है और मनुष्य इन परेशानी से उलझने लगता है। जो इंसान हर दिन उगते सूर्य को ताज़े शुद्ध जल का अर्घ देते हैं, उनके घर में किसी भी चीज़ का अभाव नहीं रहता। जिस घर के बच्चे अपने माता-पिता के चरण हर रोज गंगा जल मिले जल से धुलते हैं, उस कुल की संतानों को कभी पितृदोष जैसी समस्या नहीं होती। ऐसा करने से उस परिवार में 7 पीढ़ियों तक अन्न व धन की कमी नहीं रहती। आशा करती हूँ आपको ये जानकारी फायदेमंद साबित हो। इसी तरह मैं आपके लिए जानकारी लेकर आती रहूंगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और अपने साथ अपने परिवार को भी इस वीडियो को दिखाएं ताकि आप समझ पाएं कि पानी हमारी ज़िंदगी में कितना महत्वपूर्ण है। पानी से हम कैसे अपने घर की ऊर्जा, अपने घर की परेशानियों को बरकरार, और जैसे कहते हैं ना कि जब बहुत सारी परेशानियां आती हैं तो कुछ ऐसे खास उपाय होते हैं ज्योतिष शास्त्र में जिनको करने से हम सारी परेशानियां दूर कर सकते हैं। बस आपको क्या करना है, बने रहना है Family Guru के साथ। नमस्कार।